Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। Railway new vacancy 2024 के रिगार्डिंग हम लोग बात करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, कल ट्विटर कैंपेन था जो कि सफल रहा। वो ट्विटर कैंपेन का जो हैशटैग था ब्लॉक कर दिए थे, जो कि ट्रेंडिंग में नहीं आया दिन भर, लेकिन शाम को जाके इंक्रीज railway वैकेंसी जो हैशटैग था वो ट्रेंडिंग में आया। और आपको हम बता दें जानकारी के लिए कि 9 लाख एस्पिरेंट जो थे वो ट्वीट कर पाए सफलतापूर्वक रात के 11 बजे तक। तो कहीं ना कहीं ये बात railway मंत्रालय के कान तक पहुंच गई। उसके बाद में खलबली मच गया उनको कि अब समस्या हो जाएगा, स्टूडेंट की बात सुने नहीं तो। तब जाके कहीं railway मुंबई का जो बोर्ड है उसके द्वारा एक ऑफिशियल notification जारी होता है। अभी आज का लेटेस्ट न्यूज़ है और उन्होंने 29 जनवरी को डेट दिया है। तो हम लोग चल के देखते हैं notification में क्या है, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, कृपया वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर चैनल पे नए हैं, और बेल आइकन भी साथ में ऑन कर लें। तो दोस्तों आप लोग साफ यहाँ पे देख सकते हैं, चेयरमैन के द्वारा जो है railway रिक्वायरमेंट बोर्ड मुंबई के द्वारा ये भेजा गया है और alp vacancy के रिगार्डिंग ये जो है notification है जो इस समय पे विवाद चल रहा है वैकेंसी को लेकर। तो इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है, आपको मोटी मोटा बात बता देते हैं, railway रिक्वायरमेंट बोर्ड पब्लिश्ड जो हुआ है alp की वैकेंसी उनके द्वारा छप्पन सौ छियानवे पदों के लिए इंडियन railway के द्वारा जो वैकेंसी निकला है उस पे जो है अभी मतभेद चल रहा है स्टूडेंट और कोचिंगों के बीच में। जो इस समय पे समस्या है कि वैकेंसी इतना कम क्यों आई है, उसी के रिस्पेक्ट में ये एक मीटिंग रखा गया है। और ये कहाँ रखा गया है, मुंबई में। तो ये जो कोचिंग इंस्टीट्यूट के जो टीचर हैं वो ऑनलाइन उनसे बात करके अपनी समस्या का समाधान रखेंगे। तो इसका ऑनलाइन मीटिंग डेट जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, रिक्वायरमेंट बोर्ड मुंबई में होगा उनतीस एक दो हज़ार चौबीस को, यानी इसी उनतीस तारीख को होगा, ठीक। और इसका टाइम है तीन बजे के अप्रोक्स। और अगर आपको कोई समस्या है तो इस पे व्हाट्सएप नंबर भी दिया है, इस पे चेयरमैन से आप, चेयरमैन से नहीं लेकिन जो भी वो हेल्पिंग नंबर प्रोवाइड करवाए हैं उसमें आप अपनी समस्या कह सकते हैं, ठीक है। और ये वेबसाइट ओनली कब होगा, एक बजे स्टार्ट होगा उस दिन उनतीस तारीख को, यानी कि एक बजे आपका समस्या जो भी रहेगा आप स्टार्ट हो जाएगा। इस पर अपना व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं। उसके बाद में तीन बजे टीचर्स का जो होगा मीटिंग हो जाएगा। और ये टीचर्स इंस्टीट्यूट जो है ये मुंबई के इर्द गिर्द वाली बात की है, की गई है कि मुंबई के आसपास जो लोग हैं वो जो समस्या है कोचिंग वाले जो टीचर्स हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आके जो समस्या वो बताइए, और स्टूडेंट का जो भी समस्या है वो उसी दिन एक बजे बताएं, और जो मीटिंग होगा टीचर्स से वो तीन बजे होगा। तो बस इसी को लेकर ये था। तो कहीं ना कहीं अच्छा अचीवमेंट है स्टूडेंट के लिए, क्योंकि वैकेंसी नहीं आ रही थी इसके लिए और कोई notification भी नहीं दे रहा था।
इसी बीच में notification आ गया तो बहुत अच्छी बात है। और आज छब्बीस जनवरी है ही, तो आज तो अच्छा दिन है हम लोगों के लिए वैसे भी, और इधर notification आना एक अच्छी खबर और है। हो सकता है बात बन जाए, वैकेंसी बढ़ना चाहिए, और नहीं बढ़ेगा तो फिर आप लोगों को पता है क्या करना है, ठीक है। वैकेंसी कम से कम पैंसठ हज़ार प्लस हो, इससे नीचे मंजूर नहीं होगा। ओके, जो भी इन्फॉर्मेशन था आप तक पहुंचाया, आपसे बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, कृपया वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले जितने भी अपडेट्स हैं आपको मिल सकें, ठीक है।